नमस्कार, जय श्री राम, हर हर महादेव। नटनी योगिनी एक प्रकार की देवी होती हैं और ये ग्रामीण क्षेत्रों में महुआ का पेड़, जामुन का पेड़ या नीम के पेड़ पर इनका वास देखा जाता है। तो आज हम आपको बताएँगे 11 लौंग का एक ऐसा उपाय जिसे आप किसी भी शनिवार को प्रारंभ करके और इनका दर्शन, इनकी कृपा आपको बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाएगी। अगर आप ये करना चाहते हैं तो सबसे पहले किसी भी शनिवार को आपको 11 लौंग लेना है और बताए हुए पौधों में महुआ, जामुन या नीम के पेड़ के पास रात्रि को जाना है, नहा धो करके जाना है और मीठी पूड़ी उसमें 11 लौंग अलग से ऐसे ऐसे चुभोकर, एक तो 11 लौंग आपके हाथ में रहेगी, दूसरी 11 लौंग पूड़ी में चुभोकर ले जाना भोग के लिए और थोड़ी से आपको कच्चा दूध ये ले जाना है। अब आसन लगाकर आपको जो मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, इसको छोटा सा मंत्र है, एक ही रात के अंदर दस हजार बार पढ़ना है, बहुत छोटा है। शाम को सात बजे के बाद से आप कर सकते हैं, सुबह तीन बजे के अंदर, तीन से साढ़े तीन घंटे में दस हजार हो जाता है। भोग सबसे पहले वहां भोग देना है, भोग देने के बाद प्रणाम करना है, दूध दे देना है और कुछ नहीं करना है। आसन बंधन, ये बंधन, वो बंधन नहीं करना। ये ग्रामीण की चलती विद्या बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, चलती विद्या। अब जो लौंग है उसको सामने रख लेना किसी पत्ते के ऊपर, पौधे के, केला का आ, पत्ता हो, सागौन का हो, कोई भी पत्ता बड़ा हो, उस पात्र पे रख लेना, पत्र पे रख लेना और दस हजार मंत्रों का जाप करने के बाद उसी पत्ते सहित पान पर भी रख सकते। उसको पान, अगर कोई पान का पत्ता है तो उसको उसी में लपेट कर इसे पान खाने वाला बीड़ा बनाते हैं, उस तरीके से उसी जड़ के नीचे दबा दें। दबाने के बाद आप ग्यारह चक्कर वहां फिर परिक्रमा करना है। ग्यारह चक्कर जैसे आप परिक्रमा करेंगे, उसी पेड़ पर से धम्म से कूदती हुई पायल, उसके पांव में घुंघरू, पायल, बाल बिखरे हुए, पान चबाए हुए, और जैसे लगता है कि कोई एकदम नहा धो के फ्रेश, बाल वाल बिखरे हुए, ऑयल लगा हुआ, जैसे लगे कोई तेल लगा हुआ, मसाज कराया हुआ, बिखरे हुए, चमकती चमकीली त्वचा लिए हुए, हाथ में एक गंडासा टाइप का होता है, पुराना मुर्चा खाया हुआ, वो लिए हुए काले रंग की पोशाक में खिलखिलाती नटनी योगनी प्रकट होंगी। उनको प्रणाम करें। प्रणाम करने के बाद उनको बोलिए, हे माँ, जब भी मैं आपको याद करूं, जिस कार्य के लिए याद करूं, आप मेरा कार्य कर देना। माता आपको बोलेंगी कि ठीक है, आपका काम कर दूंगी, मुझे भोग इसी जगह चाहिए, जहां वो भोग मांगे वहां मीठी पूड़ी का वैसे ही भोग देना। ये प्रयोग सिर्फ आप अपने लिए कर सकते हैं, आप अपनी भलाई के लिए, अपने परिवार की भलाई के लिए। इससे समाज का यह बहुत बड़ा दरबार लगा नहीं सकते। ये छोटी और चलती विद्या है, बहुत आसान है, अचूक है। कमजोर दिल वाले मत करना, हार्ट अटैक अटैक हो जाएगा, पाप मुझे लगेगा। थोड़ा मजबूत दिल वाले, मजबूत ओरा वाले, जो ऑलरेडी कई मंत्रों का, निर्वाण मंत्रों का जाप कर चुके हों, गायत्री मंत्रों का जाप कर चुके हों, जो ऑलरेडी कुछ महामंत्रों का जाप कर चुके हैं, जिनकी ओरा मजबूत हो, वो करें। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही सुंदर लगी होगी। चूंकि जानकारी वही देता हूं, उपाय वही बताता हूं जो स्वयं आजमा लेता हूं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर अच्छा करिएगा। साथ ही आपको किसी प्रकार की समस्या हो, हमारे हर वीडियो में हमारा नंबर रहता है, आप सुबह नौ बजे से शाम को पाँच बजे के बीच कॉल कर सकते हैं। माता भगवती आप सभी लोगों का कल्याण करते हुए आप लोगों को धन धान से परिपूर्ण रखे। जय श्री राम, हर हर महादेव।